Welcome to steno dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। Ready start. कोविड उन्नीस महामारी के समय में जब जीवन का हर क्षेत्र बुरी तरह से प्रभावित हो चुका है और इसे सामान्य करने की कवायद जोर शोर से चल रही है, परीक्षाओं को आयोजित करने या न करने के मुद्दे का सियासी मोड़ ले लेना भी किसी त्रासदी से कम नहीं है। विराम। कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी की पहल पर गैर एनडीए शासित सात राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने जिस तरह जेईई नीट परीक्षाओं के आयोजन को अपना राजनीतिक मुद्दा बनाने का प्रयास किया है, वह परीक्षार्थियों के प्रति सद्भावनापूर्ण होने के बावजूद रास्ता दिखाने वाला तो कतई नहीं है। विराम। बात यहाँ तक पहुँच गई कि सात राज्यों ने सम्मिलित रूप से सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाने और उसे अपने फैसले पर पुनर्विचार करने का आग्रह करने की बात कही है। विराम। जाहिर है इस मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट में पहले ही काफ़ी विचार विमर्श हो चुका है। विराम। हालांकि पुनर्विचार याचिका दायर करना परीक्षार्थियों का हक हो सकता है, पर क्या राजनीतिक दलों को इस मुद्दे पर विरोध की आग में अपनी रोटी सेंकने का प्रयास करना चाहिए? प्रश्न। जो राजनीतिक दल परीक्षाएं टालना चाहते हैं, उन्हें ऐसा करने से होने वाली परेशानियों को टालने का भी विकल्प देना चाहिए। विराम। यदि उनके पास कोई विकल्प है जिससे छात्रों का साल बर्बाद न हो तो सुप्रीम कोर्ट को भी उस पर निश्चित ही विचार करना चाहिए। विराम।
लेकिन सिर्फ छात्रों की भावनाओं के साथ खेलने की कोशिश गैर जिम्मेदाराना ही कही जाएगी। पैरा चेंज। जेईई मेंस और नीट की सितंबर में प्रस्तावित परीक्षाओं की घोषणा के बाद से ही इसे स्थगित करने की मांग उठने लगी थी। विराम। मामला विभिन्न अदालतों से होते हुए सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा। विराम। सुप्रीम कोर्ट ने महसूस किया कि जिंदगी को लंबे समय तक रोका नहीं जा सकता और इसे आगे बढ़ाना ही होगा। विराम। दरअसल परीक्षाओं को टालना समाधान नहीं है। केंद्र और राज्य सरकारों को ऐसी व्यवस्था सुनिश्चित करनी होगी कि घर से बाहर निकल कर दूर दराज के परीक्षा केंद्रों तक पहुंचने में परीक्षार्थियों को वे सारी सुविधाएं मिलें जिनसे वे संक्रमित होने के भय से मुक्त होकर परीक्षा दे सकें। विराम। समस्या यही है कि परीक्षार्थियों को इसका भरोसा ही नहीं हो पा रहा है कि सरकारें ऐसी त्रुटि रहित व्यवस्था कर सकती हैं। विराम। अब जबकि ट्रेनों, बसों की सुविधाएं पर्याप्त नहीं हैं और होटलों, रेस्टोरेंटों को सुरक्षित नहीं माना जा रहा है, उन्हें कोई रास्ता नहीं दिख रहा है। विराम। सरकार और विपक्ष दोनों के लिए यह सियासत का नहीं, रास्ता निकालने का समय है। विराम। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अब खासकर सरकार का दायित्व है कि परीक्षार्थियों के हित में हर संभव व्यवस्था करे। स्टॉप।